नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सभी। दोस्तों उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए जो है बहुत ही खास होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो है political india या rajnaitik bharat के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों ये मैप जो है थोड़ा सा बड़ा रहे इसलिए मैंने इसे अपने हाथ से जो है चार्ट पेपर पर बनाया है। इसमें आज हम लोग जो है स्टेट और उसकी कैपिटल के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो आइए दोस्तों हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जो है ये जान लेते हैं कि मैप में कौन सी डायरेक्शन किधर है। तो दोस्तों ये जो डायरेक्शन है ये हम लोगों की नॉर्थ डायरेक्शन है, मतलब उत्तर दिशा है, और ये हम लोगों की साउथ डायरेक्शन है, मतलब कि दक्षिण दिशा है। ये हम लोगों का ईस्ट है, मतलब पूरब दिशा है, और ये हम लोगों का जो है वेस्ट है, मतलब पश्चिम दिशा है, ठीक है। दोस्तों ये जो रेड कलर से लाइन खींची हुई है आप लोगों को दिख रही होगी, ये पूरा जो है इंडिया है और इसके अंदर जो है जो पेन से, ब्लू पेन से बनाए गए हैं, ये इसके स्टेट हैं, मतलब राज्य हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जो है नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शन से शुरू करेंगे, मतलब उत्तर दिशा से शुरू करेंगे। इसी तरफ से मुझे जो है आसानी पड़ती है, इसी तरफ से मैंने याद किया है। आप लोग को जो आसानी से याद हो जाए उस दिशा से आप लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये हम लोगों का जो है लद्दाख है दोस्तों। लद्दाख की राजधानी जो है लेह है। पहले मैं आप लोगों को एक बार जो है बिना राजधानी के जो है बता देता हूँ, जिससे आप लोग पहले जानें कि कौन सा राज्य जो है किस जगह पर स्थित है, ठीक है। तो दोस्तों ये है लद्दाख, ठीक है, लद्दाख है। उसके बाद में दोस्तों ये जम्मू एंड कश्मीर है, ठीक है, जे एंड के है। उसके बाद में दोस्तों उससे नीचे आएंगे तो हम लोगों का ये हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश है दोस्तों। उसके बाद में हिमाचल प्रदेश से जैसे नीचे आएंगे तो ये हम लोगों का उत्तराखंड पड़ता है, और उत्तराखंड के ठीक नीचे आएंगे दोस्तों तो हम लोगों का उत्तर प्रदेश पड़ता है, ठीक है।
एक बार इसको फिर से यहाँ आगे बढ़ जा, बढ़ जाते हैं। यहाँ पर हम लोगों का दोस्तों पंजाब राज्य है, ठीक है, और ये है चंडीगढ़, ठीक है। ये हम लोगों का हरियाणा है और ये है दिल्ली, नई दिल्ली, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये हम लोगों का राजस्थान है, ठीक। इसके बाद में हम लोग इधर बढ़ जाते हैं दोस्तों, ठीक है, देख लीजिए। तो उत्तर प्रदेश के ठीक बगल में दोस्तों हम लोगों का बिहार है, बिहार राज्य है दोस्तों, ठीक है। और बिहार के ठीक नीचे जो है ये हम लोगों का झारखंड है और झारखंड के ठीक बगल में दोस्तों ये जो है उत्तर प्रदेश, झारखंड, ठीक है, इसके बगल में यहाँ पर छत्तीसगढ़ है, ठीक है, छत्तीसगढ़ है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों झारखंड के ठीक बगल में हम लोगों का जो है पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल है दोस्तों। और पश्चिम बंगाल दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक फैला हुआ है, ठीक है, यहाँ तक फैला हुआ है ये पूरा यहाँ तक, ठीक है। और पश्चिम बंगाल के ठीक ऊपर जो है दोस्तों यहाँ पर हम लोगों का सिक्किम है, ठीक है, ये हम लोगों का सिक्किम है, ठीक। और सिक्किम के ठीक बगल में दोस्तों यहाँ पर हम लोगों का चालू हो जाता है असम, असम राज्य, ठीक है। और असम के ठीक ऊपर है दोस्तों आप लोगों का अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के ठीक नीचे दोस्तों हम लोगों का नागालैंड है, नागालैंड के ठीक नीचे दोस्तों हम लोगों का मणिपुर है, ठीक है। और मणिपुर के ठीक नीचे दोस्तों हम लोगों का मिजोरम है, ठीक है, मिजोरम है, ठीक है। और मिजोरम के ठीक पश्चिम साइड में दोस्तों हम लोगों का त्रिपुरा है, ठीक है, त्रिपुरा है दोस्तों। ये सभी स्टेट हमें याद हैं, ठीक है। जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ इसी तरीके से अगर आप लोग चलेंगे तो आप लोगों को भी याद हो जाएंगे, ठीक है। और त्रिपुरा के ठीक ऊपर जो है दोस्तों और असम के नीचे जो है हम लोगों का मेघालय है, ठीक है, मेघालय है। तो आप लोगों के ये जो है ईस्ट के जो है सभी स्टेट हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद में हम लोग जो है फिर से इस तरफ आ जाते हैं। यहाँ तक छत्तीसगढ़ तक हो गया है दोस्तों। राजस्थान के ठीक बगल में जो जो है स्टेट दोस्तों, उसको हम लोग जो है मध्य प्रदेश कहते हैं, मध्य प्रदेश, ठीक। उम्मीद है आप सभी लोग दोस्तों देख रहे होंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश के ठीक बगल में और राजस्थान के बगल में दोस्तों दोनों को मिलाकर हम लोगों का यहाँ पर गुजरात है, गुजरात है दोस्तों। और गुजरात के ठीक नीचे दोस्तों हम लोगों का महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र के ठीक नीचे है दोस्तों ये जो है ये गोवा है, ठीक है, गोवा है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम लोगों का आ जाता है ये कर्नाटक है। और कर्नाटक के ठीक नीचे दोस्तों हम लोगों का केरल है, ठीक है। उम्मीद है आप सभी लोग देख रहे होंगे। केरल के ठीक बगल में दोस्तों हम लोगों का तमिलनाडु है, तमिलनाडु है, ठीक है। ठीक बगल में हम लोगों का जो है आंध्र प्रदेश है, ठीक है। दोस्तों तमिलनाडु में जो है एक स्टेट, एक जो है यूनियन टेरिटरी है दोस्तों लोगों का, पांडिचेरी या पुदुचेरी, ठीक है, पुदुचेरी है। और आंध्र प्रदेश के ठीक ऊपर दोस्तों हम लोगों का जो है तेलंगाना है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों हम हम लोगों ने जो है सभी स्टेट के नाम जो है जान लिए हैं, ठीक है। और ये हम लोगों की एक यूटी है, मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों, अंडमान, अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, निकोबार द्वीप समूह है। और यह है दोस्तों हम लोगों का पश्चिम साइड में लक्षद्वीप, ठीक है, लक्षद्वीप है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों गुजरात के ठीक पास में जो है ये दादरा व नगर हवेली है, दादरा व नगर हवेली, ठीक है। और यहीं पर दोस्तों दमन और दीव है, ठीक है। ये सभी दमन और दीव हैं, दमन व दीव, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने सभी राज्यों के बारे में जान लिया है, देख लिया है कि कौन सा राज्य कहाँ पर है। आइए हम लोग इसकी राजधानियों को जान लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहला राज्य जो है हम लोगों का ये लद्दाख है, जो कि एक यूटी है, मतलब केंद्र शासित प्रदेश है। तो लद्दाख जो है, लद्दाख की राजधानी दोस्तों लेह है, ठीक है। उसके बाद में जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर की राजधानी दोस्तों श्रीनगर है। उसके बाद में हिमाचल प्रदेश है दोस्तों, तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी आप लोगों की दोस्तों शिमला है। उसके बाद में उत्तराखंड है, उत्तराखंड की राजधानी दोस्तों देहरादून है। पंजाब है जिसकी राजधानी दोस्तों जो है चंडीगढ़ है, और हरियाणा की भी राजधानी चंडीगढ़ है। और दोस्तों चंडीगढ़ स्वयं एक जो है यूटी है, मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उसके बाद में चंडीगढ़ और दिल्ली, दिल्ली की राजधानी नई दिल्ली, ये चारों यहाँ पर दोस्तों जो है यूटी हैं, मतलब केंद्र शासित प्रदेश हैं। उसके बाद में दोस्तों उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है लखनऊ है। उसके बाद बिहार है दोस्तों, बिहार की राजधानी पटना है। और झारखंड है, झारखंड की राजधानी दोस्तों रांची है। छत्तीसगढ़ है, उसके बाद में छत्तीसगढ़ की राजधानी दोस्तों रायपुर है। उसके बाद में हम लोगों का पश्चिम बंगाल है दोस्तों, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। आगे बढ़ जाते हैं, आगे हम लोगों का राज्य है दोस्तों सिक्किम, जिसकी राजधानी गंगटोक है। अरुणाचल प्रदेश है दोस्तों, जिसकी राजधानी ईटानगर है। असम है जिसकी राजधानी दिसपुर है। और नागालैंड है जिसकी राजधानी दोस्तों कोहिमा है। मणिपुर है जिसकी राजधानी इम्फाल है दोस्तों। उसके बाद में मिजोरम है जिसकी राजधानी आइजोल है। और उसके बगल में त्रिपुरा है जिसकी राजधानी दोस्तों अगरतला है। और मेघालय की राजधानी शिलांग है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम लोग इधर आ जाते हैं, छत्तीसगढ़ का हम लोगों ने जान लिया है, रायपुर है। उसके बाद में मध्य प्रदेश में आ जाते हैं, मध्य प्रदेश की राजधानी दोस्तों भोपाल है। फिर आ जाते हैं हम लोग राजस्थान, राजस्थान की राजधानी जो है जयपुर है। उसके बाद में गुजरात आ जाते हैं, गुजरात की राजधानी दोस्तों गांधीनगर है, ठीक है। उसके बाद दादरा और नगर हवेली की राजधानी दो है दोस्तों दोस्तों दमन है, ठीक है। दमन व दीव और दादरा व नगर हवेली की राजधानी जो है दमन है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम लोग आ जाते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजधानी जो है मुंबई है दोस्तों। उसके बाद में हम लोग गोवा आ जाते हैं। गोवा की राजधानी पणजी है। कर्नाटक आ जाते हैं। कर्नाटक की राजधानी आप लोग जानते हैं दोस्तों बेंगलोर होती है, ठीक है। केरल आ जाते हैं। केरल की राजधानी तिरुवनंत तिरुवनंतपुरम है। तमिलनाडु आ जाते हैं दोस्तों। तमिलनाडु की राजधानी यह है चेन्नई, ठीक है। ये हम लोगों की एक यूटी है, मतलब केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों, जिसको मैंने आप लोगों को बता दिया है। ये आप लोगों का है दोस्तों पांडिचेरी, ठीक है, पांडिचेरी, ठीक है। इसकी राजधानी पांडिचेरी ही है, इसको पुदुचेरी भी कहते हैं दोस्तों। उसके बाद में हम लोग आ जाते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी दोस्तों अमरावती है, ठीक है। और तेलंगाना आ जाते हैं। तेलंगाना की राजधानी दोस्तों हैदराबाद है, ठीक है। ये दोस्तों एक स्टेट छूट गया है, शायद मैं नहीं बत, मैंने मैंने नहीं बताया दोस्तों। ये आप लोगों का उड़ीसा है, ठीक है, उड़ीसा है, जिसकी राजधानी दोस्तों भुवनेश्वर है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों लगभग सभी स्टेट हो गए हैं। ये आप लोगों का अंडमान निकोबार द्वीप समूह है दोस्तों, जिसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। और इधर आप लोगों का जो है पश्चिम साइड में लक्षद्वीप है, जिसकी राजधानी जो है कावरती है। एक बार मैं आप लोगों को सभी केंद्र शासित प्रदेशों को फिर से बता देता हूँ मैप में दोस्तों। देख रहे होंगे आप लोग पूरा मैप, ठीक है। दोस्तों आप लोगों का ये लद्दाख है। आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं दोस्तों, या यूटी हैं, यूनियन टेरिटरी हैं, उनको मैं बता देता हूँ एक बार फिर से दोस्तों। ये लद्दाख है, लद्दाख की राजधानी लेह है। जम्मू एंड कश्मीर है, जिसकी राजधानी दोस्तों श्रीनगर है। उसके बाद में चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ की राजधानी जो है चंडीगढ़ है, ठीक है। यहाँ पर ये तीन जो है यूटी हो गए। उसके बाद में चौथा है दोस्तों दिल्ली, जिसकी राजधानी नई दिल्ली है। चार यूटी इधर हो गए आप लोगों के उत्तर साइड में। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों के जो है पश्चिम साइड में दादरा और नगर हवेली दमन एंड दीव है, जिसकी राजधानी दोस्तों जो है दमन है, ठीक है। उसके बाद में ये आप लोगों की पांचवी हो गई। छठवीं जो है आप लोगों की लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप की राजधानी दोस्तों कावारती है, ठीक है, बता दिया है मैंने, कावारती, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये आप लोगों का अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, जिसकी राजधानी आप लोगों की पोर्ट ब्लेयर है। ये आप लोगों का जो है सात हो गया। और आठवां जो है दोस्तों आप लोगों का पांडिचेरी है या पुदुचेरी, जिसकी राजधानी पांडिचेरी है, ठीक है। तो इस तरीके से आठ यूटी हो गए और अट्ठाईस राज्य हो गए दोस्तों। ये मैप जो है 2021 का है, अब हम लोग थोड़ा सा जो है पड़ोसी देशों के बारे में भी जान लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों का ये जो है यूपी के ठीक जस्ट ऊपर या जस्ट उत्तर में है जो दोस्तों देश है, ये है नेपाल, ठीक है, नेपाल है। और नेपाल की राजधानी दोस्तों काठमांडू है। उसके बाद में दोस्तों इसके ठीक सिक्किम के ठीक बगल में या अरुणाचल प्रदेश के ठीक बगल में दोस्तों आप लोगों का जो है भूटान है और भूटान की राजधानी दोस्तों थिम्पू है। उसके बाद में दोस्तों यह है बांग्लादेश, ठीक है, और बांग्लादेश की राजधानी ढाका है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यह है म्यांमार, ठीक है। और उसके बाद में आप लोगों का ये साउथ में जो है श्रीलंका है दोस्तों, तो श्रीलंका की राजधानी जो है कोलंबो है। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों का जो है पश्चिम साइड में नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में, ठीक है, उत्तर पश्चिम में दोस्तों पश्चिम पाकिस्तान है जिसकी राजधानी लाहौर है। और उसके ठीक उत्तर में दोस्तों जो है अफ़गानिस्तान है और अफ़गानिस्तान की राजधानी जो है काबुल है, ठीक है। तो इस तरीके से उम्मीद है दोस्तों आप सभी को ये पॉलिटिकल मैप जो है या rajnaitik_bharat का नक्शा जो है समझ में आया होगा। दोस्तों मैंने कोशिश की है नज़दीक से दिखाने की, जो कैमरे की क्वालिटी होगी उतना आप लोगों को दिखा होगा। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अवश्य पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग इसे लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये मैप बनाने में आप लोगों के लिए जो है बहुत मेहनत लगती है। मैंने बड़ा मैप जो है ढूंढने की कोशिश की, लेकिन हमारे यहाँ मतलब कि हमारे नज़दीक के मार्केट में जो है नहीं मिला, इसलिए मैंने इसे जो है अपने हाथों से बनाया है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी को ये पसंद आएगा। अगर दोस्तों आप लोगों को ये पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। इससे हमारा जो है उत्साहवर्धन होता है और हमारा जो यूट्यूब फैमिली है वो जो है यूट्यूब परिवार है वो जो है बढ़ता है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके के एक और नए वीडियो में मिलेंगे आप लोगों से। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।